नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AXON CLASSES में। सभी भाइयों को राम राम। दोस्तों, अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं ग्राम सेवक विकास अधिकारी की जो एग्ज़ाम हाल ही में संपन्न हुआ है सताईस और अट्ठाईस दिसंबर को, इसकी जो मेरिट कट ऑफ कितनी जा सकती है, क्योंकि इसमें जो अभी पेपर हुआ है ये फर्स्ट पेपर है, इसके बाद जो सेकंड पेपर होना है फरवरी माह के अंदर इसका अनुमान लगाया जाए फरवरी 2022 के अंदर इसका सेकंड पेपर हो सकता है। इसको देखते हुए इसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है, और इससे पहले मैं बता देता हूँ कि सरकार के द्वारा 1500 पदों की बढ़ोतरी की बात चल रही है कि 1500 पद बढ़ेंगे, और इसको देखते हुए टोटल 5000 से ऊपर पद जाने की संभावना है कि 5000 से ऊपर पद जाएंगे, 5000 प्लस ये पद होंगे। और, और इसमें जो पास करने की स्थिति है 15 गुना पास किया जाएगा, यानी कि 15 गुना करें तो पचहत्तर हज़ार, पचहत्तर हज़ार स्टूडेंट्स को से, सेकंड पेपर देने का मौका दिया जाएगा। पहले जो बात चल रही थी 60,000 थी, क्योंकि इसमें 4,000 के करीबन सीटें थी और इसमें 60,000 के लगभग स्टूडेंट बन रहे थे। अभी 15 गुणों को पास करें तो 75,000 छात्र बन जाएंगे। तो इस प्रकार इनके 75,000 को शामिल किया जाए तो सेकंड पेपर के लिए मेरिट कितनी रह सकती है, इसका एनालिसिस हम जो 27 दिसंबर और 28 दिसंबर को पेपर हुआ है उनको देखते हुए यह अनुमान लगाएंगे कि कितनी मेरिट जा सकती है, ताकि आपका ये सेफ स्कोर रहे और जिसके लिए आप एक अच्छी बेहतर तरीके से सेकंड पेपर के लिए तैयारी कर सकें। इसमें देखिएगा, पहले अपन ये देख लेते हैं कि टोटल जो अपना पेपर हुआ था इसमें सब्जेक्टिव वाइज एक एवरेज अंक एक स्टूडेंट कितने ला सकता है। इसमें देखिएगा, पहले जो राजस्थान जीके है, इंडिया जीके है, वर्ल्ड ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे और करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे गए थे। उसके अंदर टोटल ये मिलाकर 40 क्वेश्चन थे। 40 के अंदर एक एवरेज की बात करें तो 25 क्वेश्चन सही कर सकता है एक स्टूडेंट। और मैथ की बात करें, क्योंकि मैथ जहाँ तक संभावना है, मैंने मैथ सभी पेपरों की देखी है और इसमें मैथ के काफ़ी क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन थे, यानी कि एक बहुत ही काफ़ी लेवल के क्वेश्चन बनाए हुए थे, यानी कि एक अच्छी तरह से जो स्टूडेंट तैयारी करके गया था वो ही सब सारे 10 के 10 क्वेश्चनों को अटैम्प्ट कर पा रहा था, वरना ये 7 या 8 क्वेश्चन के अंदर ही स्टूडेंट रह गए, 7 या 8 क्वेश्चन ही करके आए हैं, इस ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करके। रीजनिंग की बात करें, यही रीजनिंग का हाल था, 7 या 8 क्वेश्चन हल करके आए हैं। और इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश के अंदर तो लगभग राजस्थानियों का डब्बा गोल ही लगता है मेरे को, क्योंकि जिनकी इंग्लिश अच्छी थी वो ही उनके ही कम से कम सात या आठ क्वेश्चन हल करे हैं। बाकी के एक अनुमान लगाए तो ये अपन कह सकते हैं कि छः क्वेश्चन इस पर मान सकते हैं, छः क्वेश्चन मान सकते हैं। इस प्रकार हिंदी की भी एक अच्छी तकड़ी तैयारी होनी चाहिए थी, क्योंकि बहुत ही एक शानदार लेवल की हिंदी सभी पेपर्स में, जितने पेपर हुए हैं, चार पेपर हुए अपने फर्स्ट और सेकंड पारी में सताईस और दिसंबर, सताईस दिसंबर और अट्ठाईस दिसंबर को एक बहुत ही स्टैंडर्ड लेवल की इसमें रीजनिंग हिंदी पूछी गई थी। हिंदी के अंदर ही एक मैक्सिमम अपने माने तो छः क्वेश्चन जिसने कर दिया उसकी बल्ले बल्ले है। और इस प्रकार कंप्यूटर भी बहुत ही लेवल का पूछा हुआ था, क्योंकि इसके अंदर ही जिसने छः क्वेश्चन कर दिए उसकी बल्ले बल्ले है। और पॉलिटिकल के अंदर ही छः क्वेश्चन कर दिए तो उसकी भी बल्ले बल्ले है, क्योंकि एक बहुत ही शानदार लेवल से सभी जितनी भी सब्जेक्ट थे थे आपके उनको कवर किया गया था। क्योंकि वैसे देखा जाए तो मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और ये छः सब्जेक्ट है, इनका पॉलिटिकल को छोड़कर पॉलिटिकल के कुछ टॉपिक दिए गए थे, उन्हीं टॉपिक में से क्वेश्चन आए हैं। इसके अलावा जो पांच जो टॉपिक्स बच रहे हैं आपके, उनका कोई भी यानी कि सिलेबस में लेवल नहीं दिया गया था कि किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन आने हैं। केवल इनका नाम लिख दिया, नाम के आधार पर ही ये क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं कि मैथ के दे दिया। मैथ के अंदर ही है कई पेपरों में देखा देखा होगा आपने कि इसके अंदर ही भी ग्यारहवीं और बारहवीं मैथ की लेवल की एक या दो क्वेश्चन डाल रखे थे, यानी कि मैथ के लगभग के ये क्वेश्चन फिर इस प्रकार के जो क्वेश्चन हैं जो लेवल वीडियो लेवल की बात करें तो इसमें ये डिलीट होने की संभावना है क्वेश्चन, यानी कि आपको या तो बोनस मिल सकता है इनमें या फिर इनके नंबर ही काउंट नहीं किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा कोई इनका स्टैंडर्ड यानी कि सिलेबस के अंदर नहीं दिया गया था कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और किस प्रकार की आपकी तैयारी करनी है। तो क्योंकि एक छात्र ने जो तैयारी की थी, एक जैसे पटवारी का पेपर हुआ था, पटवारी में जो रीजनिंग मैथ वगैरह दी गई थी उसके आधार पर उसने तैयारी की थी, या नॉर्मल मैथ पढ़ के ही गया था। टोटल अपन इसमें बात करें तो टोटल ये क्वेश्चन कितने सही हो सकते हैं, यानी कि यहाँ से सात सात क्वेश्चन माने तो बहुत ही एक एवरेज मैं मान रहा हूँ यहाँ पर, तो कितने हो सकते हैं ये देखिएगा। यहाँ से हो जाएगा छः चौक चौबीस, चौबीस क्वेश्चन अपन के सही हो सकते हैं। और यहाँ से बात करें तो चौदह हो सकते हैं। अरे इनके टोटल अगर मिला दिया जाए चार चार आठ पाँच तेरह, दो चार पाँच छः तिरसठ क्वेश्चन, यानी कि जिस स्टूडेंट के तिरसठ क्वेश्चन सही हो गए, ये मैक्सिमम से मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ यहाँ से, तिरसठ क्वेश्चन सही क्वेश्चन हो गए, वो सेकंड पेपर के लिए एलिजिबल होगा। एक एवरेज स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूँ तो एक एवरेज स्टूडेंट कितना ला सकते हैं, तो तिरसठ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं ला सकता था, क्योंकि एक पेपर का एक बहुत ही शानदार लेवल का पेपर बना हुआ था, एक स्टैंडर्ड लेवल था, इसे नॉर्मल पेपर नहीं कह सकते, क्योंकि जैसे पिछली बार पेपर आया था उसी के पैटर्न को देखते हुए ये शायद तक बनाया गया होगा, क्योंकि पिछली बार तो काफ़ी हार्ड क्वेश्चन हार्ड पेपर आया था, किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था, मेरिट भी बहुत कम गई थी, परंतु अभी इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी और नेगेटिव मार्किंग की वजह से थोड़ी मेरिट ज़्यादा जा सकती है इसके अंदर। परंतु मैंने कह दिया कि एवरेज तिरसठ ही रहने वाली। अब देख लेते हैं कि अलग अलग कैटेगरी वाइज कितनी कितनी मेरिट रह सकती है। इसमें देखिएगा, पहले बतन अपन बात कर लेते हैं जनरल कैटेगरी की। जो जनरल कैटेगरी है उसकी मेरिट कितनी रह सकती है, कलर थोड़ा ब्लैक कर लेते हैं। इसमें देखिए जनरल की अगर बात करें, जनरल कैटेगरी के अंदर भी जनरल आ जाएगा, फीमेल आ जाएगी, विडो आ जाएगी और डिवोर्स आ जाएगी। इसके अंदर भी चार कैटेगरी होती है। इसी प्रकार ही O B C, S C, S T, M B C area, इनके अंदर भी चार चार ही कैटेगरी होती है, ये अलग अलग डिवाइडेशन होती है। जनरल के अंदर जनरल पुरुष की अगर बात करें, मैक्सिमम जिनके साठ से पैंसठ क्वेश्चन सही है उनका सिलेक्शन पक्का है, वो सेकंड पेपर के लिए तैयारी कर सकता है। अगर फीमेल की बात करें, फीमेल की बात अगर करते हैं, ये मान सकते हैं कि छप्पन से अट्ठावन जिनके सही है जनरल के अंदर वो तैयारी कर सकते हैं। और वीडो की बात करते करें तो वीडो की थोड़ी कम रहेगी, यानी कि चालीस से पैंतालीस, चालीस से पैंतालीस वीडो है वो तैयारी सेकंड पेपर के लिए तैयारी कर सकता है। और डिवोर्स की बात करें तो चालीस के आसपास इनके रहने की संभावना, चालीस नंबरों के आसपास ही वीडो की इसमें मेरिट रह सकती है। अगर ओबीसी जनरल की बात करें, ओबीसी जनरल वाले पचपन से साठ, पचपन से साठ जिनकी क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो सेकंड पेपर के लिए तैयारी कर सकते हैं। इस प्रकार फीमेल है, विडो है, डिवोर्स है, अपनी दो इसके इस नंबरों से दो दो तीन तीन नंबर कम मान सकते हैं, इनका सिलेक्शन हो जाएगा। और एससी कैटेगरी की अगर बात करते हैं, एससी कैटेगरी के अंदर पचास से पचपन, जिनके पचास से पचपन क्वेश्चन सही हो रहे हैं। देखो ये मेरिट जो बताई जा रही है नेगेटिव मार्किंग नहीं था, इसी वजह से मेरिट जा सकती है। मान लीजिए दस क्वेश्चन किसी स्टूडेंट को नहीं आ रहा था, उसका टाइम ही पूरा हो गया, वो तुक्का लगाएगा तो तुक्के में से अगर तीन क्वेश्चन दस में से तीन या चार क्वेश्चन ही सही हो गए, देखिए चार क्वेश्चन हो गए उनका प्लस पॉइंट है। अगर वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होती, दस क्वेश्चन का दस क्वेश्चन कर पाता और चार क्वेश्चन उसके सही हो रहे हैं तो हो रहे हैं और छः क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, तो वो एक बराबर का लेवल हो जाता वहाँ पर, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग की वजह से नंबर कट कट सकते थे उसकी। तो इसमें चार प्लस ही हुई है, तो इसी वजह से इनकी मेरिट थोड़ी इतनी जा सकती है, इससे ज़्यादा इसकी मेरिट नहीं जाने वाले। एसटी कैटेगरी की बात करें, एससी कैटेगरी के अंदर, एसटी के अंदर लगभग पैंतालीस से पचास, पैंतालीस से पचास जिनके हैं वो आराम से पास हो जाएगा। और एमबीसी की बात करें, क्योंकि एमबीसी कैटेगरी है, एमबीसी कैटेगरी जो मेरिट रहती है लगभग ओबीसी की बराबर ही आसपास की रहती है, यानी कि इसकी अट्ठावन या उनसठ के आसपास इसकी मेरिट जा सकती है। और सहरिया की बात करें, सहरिया कैटेगरी के अंदर मेरिट बहुत ही कम रहती है, क्योंकि स्टूडेंट्स बहुत कम है और पेपर भी बहुत कम देने जाते हैं इसकी वजह से। तो ये एक अनुमान के अनुसार देखा जाए तो तीस नंबर के आसपास ये मेरिट रहने वाली है, तीस ही बत्तीस रह जाए, चौंतीस रह जाए, इसके पास ही ये मेरिट रहने वाली है। इसके अलावा देखिएगा अगर सहरिया की मैंने बता दी है, सहरिया की तीस के आसपास रह सकती है। अब देखिएगा अगर E W S E W S की बात करें, क्योंकि इसके अंदर जनरल के स्टूडेंट्स सभी आते हैं, क्योंकि राजस्थान के अंदर ये ध्यान रखिएगा जो सेंटर के अंदर ई डब्ल्यू एस के अंदर आ रहे हैं वो राजस्थान के अंदर अगर ओ बी सी के अंदर है तो वो इसकी ई डब्ल्यू एस के अंदर नहीं गिना जाएगा। राजस्थान के अंदर केवल जनरल के स्टूडेंट ई डब्ल्यू एस के अंदर आएंगे, यानी कि इकोनॉमिकली वीक सेक्शन है, इसकी फुल फॉर्म होती है। यहाँ से देखिए ई डब्ल्यू एस की जो मेरिट जाएगी ओ बी सी के लगभग इक्वली जाने वाली है। ओ बी सी की यानी कि पचपन से साठ मैंने बताई है, तो इसके आसपास ही कहीं उनसठ नंबर रह सकती है, ठीक है, अट्ठावन उनसठ नंबर इसकी मेरिट रह सकती है। इसके अलावा देखिएगा एल डी सी पी है, एक्स सर्विसमैन है और ब्लाइंड वगैरह है, इनकी इनकी मेरिट भी बहुत ही कम रहेगी। जैसे अपन थोड़ी बात कर लेते हैं कि जैसे एल डी सी पी है, यानी कि थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, कलर इसमें देखिएगा एल डी सी पी यानी कि जिसकी एक हाथ या दोनों हाथ या एक पैर या एक हाथ नहीं है उनको एल डी सी पी बोलते हैं, यानी कि विकलांग जो स्टूडेंट होते हैं। इनकी मेरिट की अगर बात करें तो इनकी भी काफ़ी कम जाएगी, इनकी जो मेरिट रह सकती है, क्योंकि लगभग इनकी इनके अंदर सभी स्टूडेंट शामिल होते हैं जो विकलांग होते हैं, जनरल की भी होती है, ओ बी सी एस टी की, इनकी मेरिट कई बार थोड़ी ज़्यादा भी चली जाती है, कई बार थोड़ी कम ही रह जाती है एस सी एस टी से। इसकी मेरिट एक अनुमान लगाए तो लगभग पचास या तिरपन के आसपास ही इनकी मेरिट रहने वाली है। इसके बाद हायर की बात करें, जिनको कम सुनाई देता है वो इसके अंदर हायर के अंदर आ जाते हैं। इनकी मेरिट भी लगभग ये अनुमान लगाया जा रहा है कि चालीस के आसपास इनकी मेरिट रह सकती है, चालीस नंबरों के आसपास रह सकती है, क्योंकि स्टूडेंट की संख्या के आधार पर देखा जाए तो, क्योंकि लगभग बारह से तेरह लाख स्टूडेंट थे जिन्होंने ये एग्ज़ाम दिया था, तो इसके आधार पर देखा जाए तो इसे इतने स्टूडेंट तो मिल जाएंगे चालीस नंबर वाले। और ब्लाइंड की बात करें, ब्लाइंड या जिसको एल वी बोलते हैं, लो विजन बोलते हैं, इनकी मेरिट की बात करें तो इसकी मेरिट बयालीस से तिरालीस नंबर पैंतालीस नंबर रह सकती है, बयालीस से पैंतालीस नंबरों के आसपास इसकी मेरिट रह सकती है। और एक्स सर्विसमैन की बात करें, एक्स सर्विसमैन की बात करें तो इनकी मेरिट है जो लगभग चालीस से आसपास इनकी मेरिट रहेगी, चालीस से उनचालीस नंबर इनकी मेरिट रह सकती है। इसके अलावा जो मेरिट बची है टी एस पी एरिया की बची है, क्योंकि टी एस पी की लगभग इतनी जाएगी, और टी एस पी के एरिया की जितने भी स्टूडेंट है इन मेरिट से चार या पाँच नंबर कम मान सकते हैं। और जो मेन मेन मेरिट है मैंने बता दिया है। इसके अलावा आप बताइएगा आपकी कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, इसके आधार पर थोड़ा अनुमान और लगाया जा सकता है। एक बहुत ही एक सर्वे के आधार आधार पर ये थोड़ी करने के बाद ही थोड़ा अनुमान लगाया गया है कि इतनी मेरिट जा सकती है। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करना दोस्तों, और वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसके अलावा मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि कौन-कौन से नंबरों नम, क्वेश्चन में आपको बोनस अंक दिया जा सकता है या उस क्वेश्चन को पेपर से काटा जा सकता है। क्योंकि मैथ के कुछ क्वेश्चन हैं जिनको नहीं आना चाहिए था, वो डाल दिए गए थे इनके सिलेबस से, आउट ऑफ सिलेबस इनको अपन बोल सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, दोबारा मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।